Hey guys, welcome to my YouTube channel. आज आपका करंट अफेयर का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक रहने वाला है टोक्यो ओलंपिक 2021 की महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर आपको कराने वाली हूँ। ज़्यादा क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर नहीं रखे हैं, लेकिन जितने भी यहाँ से पॉइंट बनेंगे उन सभी पॉइंट्स को मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगी। यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी जल्दी से टॉपिक वाइज करंट अफेयर और साथ ही यहाँ पर मैं आपको कराऊंगी जीके टॉपिक वाइज, ठीक है। और बहुत जल्द एसएससी जीडी वाले बच्चों के लिए मैं यहाँ पर लेके आने वाली हूँ प्रैक्टिस सेट जीएस का, वो भी टॉपिक वाइज कराऊंगी। और यहाँ पर मैं आपको हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में क्वेश्चंस कराऊंगी। तो पहले फ़िलहाल आज के क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन बनेगा कि आपका ओलंपिक जो बत्तीसवां संस्करण है इस बार अभी संपन्न हुआ है, ये कहाँ पर हुआ? जापान की राजधानी टोक्यो में हुआ। कौन सा संस्करण था ये? थर्टी टूवा संस्करण था, बत्तीसवां संस्करण था। तैंतीसवां संस्करण कब होगा? तैंतीसवां संस्करण इसका 2024 में होगा। कहाँ पर? फ्रांस, पेरिस, फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। और 2028 का कहाँ पर होगा? क्योंकि चार साल के अंतराल में होते हैं, 24 के बाद 25, 26, 27, 28, यानी कि 2028 में होंगे। कहाँ? लॉस एंजल्स यूएसए में होंगे। और इसके बाद होगा आपका नेक्स्ट जो संस्करण होगा वो होगा थर्टी फाइववा, बत्तीसवां आपका जो थर्टी टूवा थर्टी फाइववा सॉरी थर्टी फाइववा संस्करण होगा वो होगा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी। और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। लेकिन ऑस्ट्रेलिया में नहीं, राजधानी में नहीं होगा, बल्कि ब्रिस्बेन जो शहर है वहाँ पर होगा। तो आपको याद रखना है 2024 का कहाँ पर होगा? फ्रांस की राजधानी पेरिस में होगा। और 2028 वाला आपका लॉस एंजल्स में होगा, यूएसए में। दो आपका 2032 वाला जो कि पैंतीसवां संस्करण होगा वो होगा आपका ऑस्ट्रेलिया के शहर ब्रिस्बेन में होगा। ये तो आपका आगामी हो गया, लेकिन हम जो हो गया है उसके बारे में पढ़ेंगे। आगामी वो भी आपका करंट अफेयर का होता है, तो इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। और यहाँ पर टोक्यो ओलंपिक के समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन नामित थे या किसने यहाँ पर ध्वजवाहक बने थे? तो यहाँ पर आपके ध्वजवाहक थे bajrang punia. मनप्रीत सिंह जो कि हॉकी, पुरुष हॉकी टीम के कैप्टन हैं और पुरुष हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज भारत को दिलाया था। और इन्होंने ये जो थे भारत जब आपका ट्वेंटी थर्ड जुलाई 2021 से इस टोक्यो की शुरुआत हुई जापान में, टोक्यो में, तो उस समय ये भारत के ध्वजवाहक थे मनप्रीत सिंह और मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम। समापन में यहाँ पर ध्वजवाहक कौन बने? bajrang punia, जिन्होंने कुश्ती के फ्री स्टाइल में भारत को ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है और ये कहाँ से हैं? हरियाणा से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 की पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? पर उससे पहले क्वेश्चन का आंसर आप अगर आपको पता हो तो पता चल ही गया होगा तो आप दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर देख लीजिए सबसे पहले, उसके बाद आंसर करेंगे। ठीक है, देखिए पहले नंबर पर कौन रहा है? यूएसए। इसने 39 गोल्ड जीते हैं, 41 सिल्वर जीते हैं, 33 इन्होंने ब्रॉन्ज और टोटल मेडल इन्होंने 113 जीते हैं। चाइना यहाँ पर सेकंड नंबर पर रहा है जिसने 38 गोल्ड जीते, 32 यहाँ पर सिल्वर जीते, 18 ब्रॉन्ज, टोटल 88 इन्होंने मेडल जीते हैं। थर्ड नंबर पर रहा है जापान, 27 क्या गोल्ड, 14 सिल्वर, 17 यहाँ पर ब्रॉन्ज, टोटल 58। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर रहा है ग्रेट ब्रिटेन। ग्रेट ब्रिटेन ने 22 गोल्ड जीते हैं, 21 यहाँ पर सिल्वर जीते हैं, 22 आपकी क्या जीते हैं ब्रॉन्ज और टोटल यहाँ पर 65। ठीक है, अब यहाँ पर अपने देश भारत की बात करें तो ये है हमारा भारत और भारत 48 वे, आपको बस स्टार्टिंग के तीन याद रखने, टॉप थर्ड और लास्ट में अपने भारत की रैंकिंग। भारत यहाँ पर भारत की रैंक रही है 48। भारत ने टोटल सात मेडल जीते हैं जिसमें से एक गोल्ड है, दो यहाँ पर सिल्वर हैं और चार आपके ब्रॉन्ज हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगी। अभी इस पहले इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा कि टोक्यो ओलंपिक 2020 की जो पदक तालिका है, इस पदक तालिका में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो इसमें शीर्ष पर रहा है आपका कौन? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अमेरिका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप यहाँ पर देखेंगे इंडिया ने, देखिए किसने क्या दिलाया इंडिया को, तो Neeraj chopra जी ने मेंस जैवलिन थ्रो में यानी कि भाला फेंक में गोल्ड दिलाया है। मीराबाई चानू ने सिल्वर दिलाया वेट लिफ्टिंग भारोत्तोलन में। रवि दहिया सिल्वर यहाँ पर भारोत्तोलन आपका रेसलिंग में कुश्ती में दिलाया है इन्होंने। PV Sindhu ने बैडमिंटन में ब्रॉन्ज, bajrang punia ने ब्रॉन्ज रेसलिंग यानी कि कुश्ती में, lavlina bohergen ने ब्रॉन्ज यहाँ पर मेडल दिलाया है भारत को बॉक्सिंग में, मुक्केबाजी में।
Indian hockey team ने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया है मेंस हॉकी टीम ने, ये आपको याद रखना है। और यहाँ से अभी दो क्वेश्चन, एक तो Neeraj chopra जी एथलीट में पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने गोल्ड जीता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरी है आपकी मीराबाई चानू, भारत्तोलन में वैसे पदक तो मिल चुका है, पहली बार मदक, पदक जो दिलाया था, मेडल दिलाया था, वो है कर्णम मल्लेश्वरी। इन्होंने जब 2000 में सिडनी में आपके ओलंपिक हुए थे, कांस्य से यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल जीता था। लेकिन भारत्तोलन में मेडल दिलाने वाली सेकंड महिला बनी है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू ही पहली भारत्तोलन में सिल्वर मेडल दिलाने वाली पहली महिला बनी है, ये आपको याद रखना है, क्योंकि जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं इन्होंने ब्रॉन्ज जीता था ना कि सिल्वर। तो सिल्वर जीतने वाली पहली महिला भारत्तोलन में बनी है मीराबाई चानू, ठीक है, ये भी आपको याद रखना। अब देखिए जितने क्वेश्चन यहाँ से इंडिया से रिलेटेड बन सकते थे मैंने आपको करा दिए हैं, ये आपको याद रखना है। Tokyo Olympic 2020 की पदक तालिका में भारत किस पोजीशन पर रहा है, ये भी आपको बताया है। भारत की पोजीशन रही है 48। अगला क्वेश्चन है, पहली ट्रांसजेंडर ओलंपियन का क्या नाम है? तो यहाँ पर आप आंसर कीजिएगा, भारत की, भारत की नहीं बल्कि पहली, पहली ऐसी कौन सी ट्रांसजेंडर है जिन्होंने ओलंपियन में भाग लिया था, और ये है आपकी वुमेन्स 87 केजी की वेट लिफ्टिंग में कैटेगरी में इन्होंने पार्टिसिपेट करा था और इनका नाम है लॉरेल हर्बर्ट। लॉरेल हर्बर्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, और ये न्यूजीलैंड से हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फाइव है। यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कराऊंगी, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वही मैं करंट अफेयर के आपको कराऊंगी। Tokyo Olympic के लिए भारतीय टीम का आधिकारिक प्रायोजक कौन बना है? तो आपका आधिकारिक प्रायोजक कौन बना है यहाँ पर? आपका राइट आंसर हो जाएगा अडानी ग्रुप, और अडानी ग्रुप के चेयरमैन हैं गौतम अडानी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है यहाँ पर, हाल ही में संपन्न हुए Tokyo Olympic 2020 में सर्वाधिक पुरुष व्यक्तिगत पदक किस खिलाड़ी ने प्राप्त किए हैं? ये हैं अमेरिकन स्विमर, इन्होंने पांच स्विमिंग गोल्ड यहाँ पर जीते हैं। इनका नाम है सेलेब ड्रेसल। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है यहाँ पर गाइस, Tokyo Olympic. नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है यहाँ पर, टोक्यो 2020 के उद्घाटन समारोह में किस खिलाड़ी ने ओलंपिक कढ़ाई जलाई? तो ये जो ओलंपिक कढ़ाई है ये जलाई गई थी नाओमी ओसाका के द्वारा। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है यहाँ पर, Tokyo Olympic के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे?
समापन में कौन थे? bajrang punia और उद्घाटन में थी एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। बोथ आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, ओलंपिक खेलों की जिम्नास्टिक स्पर्धा में जज के तौर पर चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? ये है आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या? दीपक काबरा। ये जिम्नास्टिक स्पर्धा में जज के तौर पर चुने जाने वाले पहले भारतीय बन गए। टोक्यो ओलंपिक 2020 का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? ये आपका जो पहला स्वर्ण है ये जीता है शूटिंग में 10 मीटर की जो एयर राइफल्स होती है, और इन्होंने गोल्ड जीता है। ये चाइना की खिलाड़ी हैं यांग कियान। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप आंसर कर सकते हैं, मैं आपको टाइम भी दे रही हूँ। किस खिलाड़ी, किस भारतीय खिलाड़ी ने टोक्यो ओलंपिक में भारत की तरफ से पहला पदक जीता? ये है आपकी साइखोम मीराबाई चानू। आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि मीराबाई चानू का पूरा नाम क्या है। ऑप्शन में आपको एक ये नाम भी मिलेगा तो आप टिक कर दीजिएगा साइखोम मीराबाई चानू। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो ओलंपिक 2020 में सर्वाधिक महिला व्यक्तिगत सर्वाधिक महिला व्यक्तिगत पदक किस खिलाड़ी ने जीते हैं? ये जीते हैं किसने? आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर इन्होंने चार गोल्ड जीते, तीन ब्रॉन्ज मेडल जीते। ये स्विमिंग में इन्होंने जीते हैं टोटल सात मेडल। ऑस्ट्रेलिया की स्विमर हैं ये, इनका नाम है एमा मैकोन। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा गाइस। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, टोक्यो ओलंपिक में लवलीना बोरगोहेन ने किस खेल में कांस्य पदक जीता है? ब्रॉन्ज जीता है। ये एक बॉक्सर हैं, मुक्केबाज हैं। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक में bajrang punia ने कुश्ती की किस कैटेगरी में कांस्य पदक जीता है? तो कांस्य पदक इन्होंने 65 केजी की फ्री स्टाइल रेसलिंग में इन्होंने कौन सा ब्रॉन्ज मेडल भारत को दिलाया था। फिफ्टीनवा है आपका, Neeraj chopra ने किस खेल में टोक्यो ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता है? भारत को टोक्यो ओलंपिक में पहला गोल्ड दिलाया है। एक ही गोल्ड यहाँ पर मिला है जैवलिन थ्रो यानी कि भाला फेंक में। तो फ्रेंड्स ये हो गए हैं आपके टोक्यो ओलंपिक से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मैं आशा करती हूँ कि आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे और आपकी मैंने इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस ही कराए हैं और जो एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताए हैं भारत की तरफ से जो सात मेडल यहाँ पर जीते गए हैं, किस किस के द्वारा जीते गए हैं वो मैंने आपको बता दिया है।
एक बार फिर मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ। देखिए, हमें इंडिया को जो यहाँ पर आ, मेडल मिले हैं वो किस किस चीज़ में मिले हैं। Neeraj chopra जी ने गोल्ड दिलाया है जैवलिन थ्रो भाला फेंक में। मीराबाई चानू ने भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग में सिल्वर दिलाया। रवि दहिया जी ने सिल्वर दिलाया है रेसलिंग में। ठीक है, दो सिल्वर मिले हैं, एक गोल्ड मिला है और चार ब्रॉन्ज मिले हैं। PV Sindhu ने ब्रॉन्ज दिलाया है और ऐसी पहली महिला बन गई हैं बैडमिंटन खिलाड़ी जिन्होंने दो ओलंपिक्स में मेडल जीते हैं। bajrang punia ने ब्रॉन्ज रेसलिंग में, लवलीना बोरगोहेन ने ब्रॉन्ज बॉक्सिंग में और Indian hockey team ने ब्रॉन्ज मेडल भारत को दिलाया है मेंस हॉकी टीम ने। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। Thank you very much.